नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल pundeertech में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप inverter battery में पानी कैसे डालते हैं। और दोस्तों इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि inverter battery में कितना पानी डालना चाहिए और कौन सा पानी डालना चाहिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों साथ में जो घंटी का आइकन है उसे भी दबाना ना भूलें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप inverter battery में कैसे पानी डालेंगे और दोस्तों आप उसमें पानी कितना डालेंगे और कौन सा पानी आपको उसमें डालना है। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास एक लुमिनस की बैटरी है 150 AH टॉल ट्यूबलर। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं इनमें जो वाटर लेवल है वो कम हो चुका है। देखिए दोस्तों यहाँ पर इसमें आपको दो निशान दिखाई देंगे, एक देखें नीचे लाल और ऊपर यहाँ पर हरा। दोस्तों लाल का मतलब है मिनिमम, इसका जो न्यूनतम स्तर है वो लाल है और जो हरा है इसका उच्चतम स्तर है, हाई लेवल। दोस्तों जो हमें पानी डालना है वो हमें यहाँ तक डालना है जहाँ तक इसमें हरा निशान बना हुआ है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसमें आप पानी कैसे डालेंगे। इसके लिए दोस्तों आपको एक बाज़ार से पानी की बोतल लेकर के आनी पड़ेगी। दोस्तों आपको कौन सी बोतल लानी है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक 5 लीटर की बोतल है जिसे कि आप बहुत ही आसानी से बाज़ार से ख़रीद सकते हैं 40 से 50 रुपये में। दोस्तों इस बोतल में जो आता है वो आता है Distil water. और दोस्तों अगर आप 40 से 50 रुपये खर्च नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तों आप अपनी जो inverter battery है उसमें पानी को उबालने के बाद, ठंडा करने के बाद डाल सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके घर में वाटर प्योरीफायर RO लगा हुआ है तो आप उसका पानी भी डायरेक्ट डाल सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ कि जो मैं Distil water की एक बोतल है इसे लेकर के आया हूँ और ये दोस्तों 5 लीटर की होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है नेट 5 लीटर। आज दोस्तों इस बैटरी में मैं यही पानी डालने वाला हूँ। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप पानी कैसे डालेंगे इसमें। इसके लिए दोस्तों इसमें दो तरीके हैं। आप यहाँ से इसमें जो वाटर लेवल लगा हुआ है इसे डायरेक्ट खोल करके, जिससे आप तेल वगैरह डालते हैं, इसकी मदद से आप पानी डाल सकते हैं इस तरह। और दोस्तों इसमें एक दूसरा तरीका है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें पानी डालने के लिए अलग से पेंच लगे हुए हैं, प्लास्टिक के बोल्ट लगे हुए हैं। इन्हें दोस्तों हमें यहाँ से खोल लेना है किसी भी स्क्रू ड्राइवर की मदद से या कोई और आपके पास बड़ा सा स्क्रू ड्राइवर हो उसकी मदद से आप इन्हें खोल लेंगे। दोस्तों अगर आप यहाँ से पानी डालते हैं तो आपको यहाँ से वाटर लेवल निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे जैसे आप यहाँ से पानी डालेंगे यहाँ से जो वाटर लेवल है ये ऊपर होता चला जाएगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ से जो बोल्ट लगा हुआ है इसे खोल लेते हैं।
खोलने के बाद दोस्तों हम इसे यहाँ से निकाल लेते हैं और उसके बाद दोस्तों जिससे हम तेल वगैरह डालते हैं दोस्तों की मदद से पानी डालेंगे। इसे यहाँ पर ऐसे लगा देना है इसमें। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने इसका ढक्कन खोलने के बाद इसमें से दोस्तों पानी इस प्लास्टिक के मग में कर लिया है। अब दोस्तों हम इस मग की मदद से और इस जो कि तेल वगैरह डालने के लिए यूज किया जाता है फूल, इसकी मदद से हम इस बैटरी में पानी डालने वाले हैं। दोस्तों देखिए आप यहाँ पर जैसे मैं इसमें पानी डालूंगा इसका जो वाटर लेवल है वो ऊपर होता हुआ चला जाएगा। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो वाटर लेवल है वो ऊपर जा रहा है जैसे जैसे मैं पानी डाल रहा हूँ। दोस्तों आपको बैटरी में वाटर लेवल के हिसाब से ही पानी डालना है। अगर दोस्तों आप उसमें ज़्यादा पानी डालेंगे तो जो इसका तेज़ाब है वो बाहर निकल जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, दोस्तों आपकी inverter battery में यहाँ पर ये पानी डालने के लिए बोल्ट नहीं दिए हुए हैं, तो आपको ये जो वाटर लेवल लगा हुआ है इसे यहाँ से निकाल लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको ये फूल लगा देना है और इसमें आपको पानी डालना है इस तरह से। और दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पानी बाहर ना आए। दोस्तों पानी डालने के बाद वापस इसे वाटर लेवल को बंद कर देते हैं। अब दोस्तों जो बाकी रह गए हैं मैं इनमें पानी डाल देता हूँ, इसलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को भी यहाँ पर पॉज कर देता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने इसके सभी पॉइंट में पानी डाल दिया है। आप देख सकते हैं सभी जो वाटर लेवल है वो सभी ऊपर आ चुके हैं, जो कि पहले नीचे जा चुके थे। दोस्तों अगर आज आपको ये वीडियो अच्छी लगी और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। साथ में दोस्तों जो घंटी का आइकन है उसे भी दबाना ना भूलें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों।